Guys, welcome back to my channel. Welcome है आपका मेरे चैनल Paru's Style Corner पे। तो आज का जो हॉल है वो विंटर वियर हॉल होने वाला है। मुझे इस पर रिक्वेस्ट भी काफ़ी आई थी, लेकिन प्रोडक्ट्स मुझे रिसीव नहीं हुए थे, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाई। तो अभी सारे प्रोडक्ट्स, सारे भी नहीं बोलूँगी, सारे प्रोडक्ट्स नहीं आए तो मैं इसको पार्ट वाइज डिवाइड करूंगी। इसको आप Flipkart part 1 winter wear haul समझ लीजिए, क्योंकि इसके बाद नेक्स्ट विंटर वियर हॉल भी जल्दी ही आने वाला है, जैसे ही मुझे प्रोडक्ट रिसीव हो जाएंगे। और इससे पहले मैंने मंत्रा कुर्ता सेट्स हॉल किया है, उसमें भी मैंने एक जो पुलोवर मंगवाया था मंत्रा से, वो एक मुझे रिसीव हो गया था, तो उसमें मैंने शो दिखाया है आप लोगों को। तो यदि वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो मैं उसकी लिंक आपको आई बटन में दे दूंगी। और मंत्रा का भी ह्यूज विंटर वेयर हॉल होने वाला है, कुर्ता हॉल होने वाला है, मतलब कई सारे हॉल्स लाइन बाय लाइन आने वाले हैं। So stay tuned and make sure you have subscribe my channel if you haven't yet, and also hit the bell icon next to the subscribe button. तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो पहला जो है पुलोवर वो है ये देखिए, ये मस्टर्ड इन येलो कलर में है और इसमें फ्रंट में आप देख रहे होंगे ऐसे एम्बेलिशमेंट्स हो रखा है और एम्ब्रॉयडरी की गई है। रेड एंड वाइट कलर का यहाँ फ्लावर भी लगा रखा है। तो वाइट में इसका तरह का इन्होंने, सॉरी येलो में इस तरह का जो काम कर रखा है, ये तो काफी हाईलाइटेड हो रहा है, काफी अच्छा लग रहा है। ये आप देख रहे होंगे यहाँ पर्ल्स लगे हैं। तो ये है ब्रांड सेसफ्रास से और साइज मुझे इसमें मीडियम मिला था गाइस। तो पुलोवर्स थोड़े लूज हो तो वो भी चल जाते हैं, अच्छे लगते हैं, इसलिए मैंने इसको पिक किया। तो मुझे इसका कलर और इसमें ये जो पैटर्न हो रखा है ये काफ़ी पसंद आया था। आप लोग बताना आपको कैसा लगा ये। और इसकी मतलब ये विंटर वेयर में पहनने के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, काफ़ी वार्म है क्योंकि मैं इसको ट्राई कर चुकी हूँ, तो ये वार्म है। लेकिन यदि आप नॉर्थ इंडिया साइड रहते हैं तो ऑब्वियसली वहाँ माइनस में टेम्परेचर चला जाता है, जनवरी वगैरह में काफ़ी ठंड रहती है, तो उस समय आपको थोड़ा लेयरिंग करना पड़ेगा, अंदर कुछ वार्मर वगैरह पहनना पड़ेगा, उसके बाद ही करेंगे तो इससे काम चल जाएगा। वैसे ये काफ़ी इतना गर्म है कि आप इसको अकेले नॉर्मल टाइम में कैरी कर सकते हैं। तो सिर्फ देखने भर के लिए नहीं है ये, मतलब अच्छा वार्म भी है काफ़ी। तो मुझे ये मिला था 500 की रेंज में ही मिला था, मैंने सेल के दौरान लिया था। तो सारे प्रोडक्ट्स मुझे अंडर 500 रुपीज़ की रेंज में मिले। तो यदि कुछ ऐसा प्रोडक्ट मिलता है 500 में तो I think it's totally worth it guys. ये आउट ऑफ स्टॉक बहुत जल्दी हो रहा था, तो मुझे पता नहीं है अभी अवेलेबल है कि नहीं। एनीवे मैं लिंक तो प्रोवाइड करूंगी। इसमें रेड कलर भी अवेलेबल था, यदि उसकी भी लिंक मिलेगी तो वो भी मैं आपको दे दूंगी। यदि FLIPKART की नहीं मिली तो मंत्रा पे भी ससफ्रास ब्रांड है, उस पर अवेलेबल होगा, तो उसकी भी लिंक आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगी।
ओके गाइस, जो नेक्स्ट पुलोवर मैंने लिया है वो है ये ब्लैक कलर में है। ये देखिए, इसमें भी आप देख रहे होंगे आगे ये एम्बेलिशमेंट है और यहाँ पे ये प्रिंट किया गया है, एनिमल प्रिंट। ये भी काफ़ी थिक है, ऐसा थिन वाला नहीं है ये कि आप इसको विंटर में मतलब कैरी ना कर पाए। अच्छा खासा थिक है ये। और ये है ब्रांड टोक्यो टॉकीज से और साइज है मेरा इसमें स्मॉल। एक बार इसका क्लोजअप लुक दे देती हूँ मैं, ये देखिए। ये मुझे इसका पैटर्न काफ़ी अच्छा लगा जो इन्होंने ऊपर ये एम्बेलिशमेंट और ये ऐसा एनिमल प्रिंट दे रखा है और नीचे ऐसे इलास्टिकेट जैसे दे रखा है। तो ये लॉन्ग काफ़ी है, मुझे लॉन्ग काफ़ी लगा ये। तो आप इसको फोल्ड करके पहन सकते हैं। तो ये भी पर्सनली मुझे काफ़ी पसंद आया। और गाइस, जैसे कि मैंने बताया आपको सभी अंडर 500 रुपीज़ की रेंज में है, तो इसलिए काफ़ी अफोर्डेबल रेंज में भी है। सभी प्रोडक्ट्स की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी और प्राइजेज स्क्रीन पे एज यूजुअल मेंशन कर दूंगी, ठीक है। मैं इस हुडी की बात कर रही थी, तो जो थर्ड मैंने ये लिया है ये है हुडी। इसमें भी काफ़ी सारे कलर्स अवेलेबल थे। मैंने ये वाला कलर चूज़ किया क्योंकि यदि आप लोग मेरे साथ शुरुआत से जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि मुझे ये मस्टर्ड येलो कलर बहुत पसंद है। मस्टर्ड येलो या लेमन येलो, येलो की सारी फैमिलीज जो कलर होते हैं वो मुझे काफ़ी पसंद है। तो इसमें पोल्का प्रिंट हो रखा है, ये एक हुडी है, ये देखिए आप। और इसकी लेंथ उतनी नहीं है बड़ी जितनी कि उन सब की थी जो मैंने अभी आपको दिखाई, क्योंकि ये हुडी है तो थोड़ी शॉर्ट ही अच्छी लगती है। इसमें आगे जिप विप कुछ नहीं दे रखी है, सिंपल ऐसे ही डालनी है आपको।
बाकी ये यहाँ पे टाइट करने को आपको ये दे रखा है इसकी कैप पे, तो ये पोल्का प्रिंट में है। बाकी आप ट्राई ऑन हॉल पार्ट में देखना कि ये कैसी लगती है। तो ये भी ब्रांड है टोक्यो टॉकीज से, I think, हाँ टोक्यो टॉकीज से है। और साइज है मेरा इसमें स्मॉल। अच्छा, इनकी MRP तो काफ़ी दे रखी है, 1449 है इसकी MRP। और जैसे कि मैंने आपको बताया मुझे 435 या 430 ऐसे 500 रुपीज़ की रेंज में ही मिली है। आपको बता रही थी कि मैंने ये सब मैं चीज़ें देख रही थी, स्वेटर्स, जैकेट्स वगैरह, तो मुझे ये टॉप भी दिख गया UCB का, यूनाइटेड कलर्स ऑफ बेनेटन का, जो कि एक काफ़ी अच्छी ब्रांड है और काफ़ी अफोर्डेबल अंडर 300 रुपीज़ की रेंज में मिल गया। तो मैंने सोचा मुझे अच्छा भी लगा तो इसलिए मैंने इसको पिक कर लिया। वो है ये वाला, ये देखिए, इसका फैब्रिक काफ़ी स्ट्रेचेबल है और ये पेप्लम स्टाइल में है। ये देखिए, आप देख पा रहे होंगे। और इसमें ये स्लीवलेस टॉप है Guys, और साइज है मेरा इसमें UCB का है और साइज है मेरा इसमें स्मॉल। और इसमें आप ये देख रहे होंगे पीछे एक बहुत बड़ी ऐसे जिप दे रखी है जिसकी ज़रूरत नहीं होती क्योंकि इसका फैब्रिक इतना स्ट्रेचेबल है तो आप इसको इजीली ऐसे ही वेयर कर सकते हैं। इतना नेक इसका छोटा नहीं है कि इसमें जिप ओपन करने की ज़रूरत पड़े। तो वियर की तरफ बढ़ते हैं तो ये अभी तक जो मैंने आपको तीनों दिखाए काफ़ी अच्छे गर्म हैं, आप उसको विंटर में पहन सकते हैं। लेकिन जैसे कि मैंने बताया, यदि आप नॉर्थ साइड रहते हैं तो वहाँ इतनी ठंड पड़ती है कुछ नहीं कर सकते, वहाँ आपको 2-3 लेयरिंग करनी ही पड़ती है। तो उस केस में अंदर आप वार्मर वगैरह पहनेंगे और फिर इनको कैरी करेंगे तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, तो नेक्स्ट पुलोवर है वो है ये डार्क एकदम बॉटल ग्रीन कलर में है।
इसकी भी ब्रांड है टोक्यो टॉकीज और साइज है मेरा इसमें स्मॉल। ये देखिए ऊपर ऐसे एक कलर ब्लॉक्ड थीम में है, जैसे ऊपर पूरा डार्क ग्रीन है, नीचे अच्छा ये पूरा ये ऐसा नेट का इन्होंने यहाँ फैब्रिक लगा रखा है बीच में, और फिर ये वाइट। इसकी भी लेंथ लॉन्ग ही है। नेक्स्ट है इस विंटर वेयर हॉल का प्रोडक्ट दिखाने को मेरे पास, वो एक कार्डिगन है। और गाइस ये कार्डिगन थोड़ा पुराने स्टाइल का है, जो ट्रेडिशनल पहले चलते थे। तो यदि आपकी मम्मी या कोई नानी दादी, तो उन लोगों को ऐसे इस टाइप के अच्छे लगते हैं। मैं तो इस टाइप के नहीं पहनती हूँ, फिर भी मैंने एक सोचा कि कार्डिगन हॉल में इंक्लूड करना चाहिए, इसलिए ये देखिए इसमें आगे में पूरे बटन्स हैं, तो उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। और ये वार्म भी काफ़ी रहते हैं। ये पूरा वुलन का ही है। इसकी ब्रांड है पीवी है इसका ब्रांड, एक्चुअली मुझे समझ में नहीं आ रहा। हाँ, पीवल या पीवी है। लिंक तो मैं आपको दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहां जाके देख सकते हैं। साइज है इसमें मीडियम, मे बी इसमें छोटा साइज अवेलेबल नहीं था या साइज चार्ट के अकॉर्डिंग मीडियम ही था, जो भी है। तो ये मीडियम लिया है मैंने। इसमें बहुत सारे कलर्स अवेलेबल थे। ये है, अभी कैमरे में मुझे ऐसा लग रहा है ये बहुत ब्राइट दिख रहा है, इतना ब्राइट नहीं है ये इसका कलर। ये गाजरी पिंक जो कलर होता है ना वो है ये, और ये वार्म बहुत है, लेकिन जो सभी दिखा उनमें से सबसे ज्यादा वार्म I think ये ज्यादा होगा। तो गाइज ये था FLIPKART WINTER WEAR HAUL, और इससे नेक्स्ट एक और FLIPKART winter wear haul part 2 भी जल्दी आने वाला है। जैसे कि मैंने बताया काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स मैंने ऑर्डर कर दिए हैं पर मुझे रिसीव नहीं हुए हैं। जैसे ही रिसीव हो जाएंगे वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी। और मंत्रा का भी winter wear haul part 1 part 2 होगा, क्योंकि काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स ऑर्डर किए हैं और एक ही वीडियो में यदि बोल बताने बैठ गई तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो मे बी उस वीडियो को भी मुझे पार्ट वाइज डिवाइड करना होगा। So stay tuned. And Myntra से मैंने काफ़ी सारे कुर्ताज भी ऑर्डर किए Guys, जो 600 रुपीज़ की रेंज में काफ़ी यूनिक और स्टाइलिश हैं और मुझे डेफिनेटली पता है आप लोगों को पसंद आएंगे। We will meet very soon in the next video. तब तक के लिए stay healthy, stay happy and bye bye.